दोस्तों, National scholarship 2021-22 सेशन का ओपन हो चुका है। अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, स्कॉलरशिप फिलअप करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं सेशन 2021-22 के लिए। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट स्कीम मिल जाएगा स्कॉलरशिप का, जैसे कि central sector scheme, UGC, AICTE scheme और स्टेट स्कीम, जो कि अभी क्लोज है, ओपन नहीं हुआ है। तो यहाँ पे बात करेंगे सेंट्रल सेक्टर स्कीम और यूजीसी AICTE scheme. यहाँ पे सेंट्रल सेक्टर स्कीम में आपको मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर, अगर आप किसी माइनॉरिटी रिलीजन से आते हैं, इसी तरह आपको अलग अलग मिल जाएगा। अगर आप डिसेबल्ड हैं, फिजिकली डिसेबल हैं 40% से अबव, तो आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल जाएगी डिसेबल की। तो इस तरह से अलग अलग आपको मिल जाएगा स्कीम सेंट्रल सेक्टर स्कीम में, जैसे कि यह सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट है। तो यहाँ पे कोई भी स्कीम अप्लाई करने से पहले, स्कॉलरशिप अप्लाई करने से पहले आप अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर लेने, तो एक दफ़ा आप गाइडलाइंस पढ़ लेंगे उस स्कीम के बारे में कि आपको कौन सा स्कीम जो है वो फिट बैठता है। उसके बाद यहाँ पे यूजीसी की बात करें तो यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रांट कमीशन का जो स्कॉलरशिप है एमएचआरडी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिलता है ईशान उदय स्कॉलरशिप, जो कि है special scholarship north eastern region, जो भी इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है तो वहाँ के स्टूडेंट के लिए स्कॉलरशिप है। पीजी इंदिरा गांधी जो है वो सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए है और पीजी स्कॉलरशिप है जो यूनिवर्सिटी रैंक के लिए है। तो यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगा यूजीसी में। यूजीसी में एक और है ऑल इंडिया काउंसिल टेक्निकल में प्रगति स्कॉलरशिप है, Pragati scholarship for girl student के लिए है और यहाँ पे आ, सक्षम स्कॉलरशिप है यूजीसी में। तो यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करके दिखाऊंगा फुल प्रोसेस कि किस तरह से आपको फिलअप करना है इस फॉर्म को और किस तरह से क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरी है इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको बता दूँ, मोबाइल आपके क्रोम ब्राउज़र से सर्च करेंगे, गूगल पे जाके यहाँ पे आपको सर्च करना है एनएसपी, इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। पहले एनएसपी और National scholarship portal क्लिक कर देना है, सर्च कर देना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा न्यू रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे न्यू रजिस्ट्रेशन पे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले गाइडलाइंस दिया होगा 2021-22 का, और यहाँ पे आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे तीन बॉक्स दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स देने होंगे, जैसे कि स्टेट ऑफ डोमिसाइल, यानी कि आप किस स्टेट से हैं, आपका जो आधार कार्ड है वो किस स्टेट का है, ठीक है। तो वहाँ पे लिखा होगा, आप अपना स्टेट जो जेन्युइन स्टेट है वो सेलेक्ट कर लेंगे। स्कॉलरशिप स्कीम में आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कैटेगरी में प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक। अगर आप टेंथ वन से टेंथ के बीच में है, यहाँ यहाँ लिखा है वन से टेंथ के बीच का आपका कोई क्लास है तो प्री मैट्रिक सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद अगर eleven twelve graduation post graduation है तो यहाँ पे आपको पोस्ट मैट्रिक सेलेक्ट करना होगा।
उसके बाद नेम ऑफ स्टूडेंट में अपना नाम दे देंगे जो भी आपके आधार कार्ड में है या फिर बैंक पासबुक में है। अगर आपका पास आधार कार्ड नहीं है तो बैंक पासबुक में जो आपका नाम है वही आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। स्कीम टाइप में आपको सिलेक्ट करना है स्कॉलरशिप स्कीम, और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में जो आपका आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है वही आपको यहाँ पे इंटर करना होगा। जेंडर सिलेक्ट कर लेंगे, मेल है या फीमेल। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर देना है, जो भी आपका पर्सनल मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी जाएगा, वो आपको बाद में इंटर करना होगा। और ईमेल आईडी आपको अगर है तो दे सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है ईमेल आईडी। उसके बाद आते हैं बैंक आईएफएससी कोड देना है, जो भी आपका बैंक अकाउंट है जिस पे आपको पैसे मिलेंगे तो उसका आपके अकाउंट का बैंक का आईएफएससी कोड आपके पासबुक पे लिखा रहता है तो उसको यहाँ पे इंटर करना होगा। बैंक आईएफएससी कोड को री इंटर करना है, दोबारा कंफर्म कराना है। उसके बाद बैंक अकाउंट देंगे, बैंक अकाउंट जो भी आपका होगा उसको री कंफर्म करा देंगे यहाँ पे दोबारा इंटर करके। उसके बाद आते हैं आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स में आपको यहाँ पे आधार सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उससे पहले यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ दे देता हूँ। यहाँ पे आपको आधार सेलेक्ट कर लेना है, आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर देना है। अगर आपके पास आधार नहीं है तो आधार इनरोलमेंट आईडी अगर आपने अप्लाई किया है तो आधार इनरोलमेंट आईडी आपको इंटर करना होगा। ये हो गया बात अगर आपके पास आधार नहीं है तो, ठीक है। उसके इन केस आपके पास आधार अप्लाई, अप्लाई नहीं किए हैं तो यहाँ पे आपको सिर्फ बैंक का पासबुक आपको अपलोड करना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है I will enrol and submit the Aadhaar या फिर I have, इन दोनों पे टिक कर देना है, सॉरी इन दोनों में से एक पे टिक कर देना है और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड इंटर कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आधार सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे आधार नंबर इंटर कर देता हूँ और कैप्चा कोड आपको इंटर करना है, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है वो इंटर कर देना है। और रिफ़्रेश करना चाहें, चेंज करना चाहें तो यहाँ पे आप एक क्लिक करेंगे तो ये कैप्चा कोड चेंज हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको लिख देना है जो जो इसके बॉक्स में लिखा हुआ है वही आपको इंटर कर देना है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है D small D small C capital C capital Z capital Z और कैपिटल एक्स। यहाँ पे इंटर करने के बाद आपको जो यहाँ पे लिखा रहेगा वही आपको इंटर करना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना है तीनों में। तीनों में टिक करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगा, ठीक है, स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी। तो इसको आपको नोट कर लेना है, ठीक है। नोट करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको application ID, password, captcha code का ऑप्शन आ जाएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं आता है तो यहाँ पे लॉगिन टू अप्लाई पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आ चुका है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन आईडी जो शो कर रहा था अभी वही आपको यहाँ पे इंटर कर देना है।
एप्लीकेशन आईडी इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड में इंटर करना है आपका date of birth. Date of birth का फॉर्मेट में बता देता हूँ कि किस तरह से आपको डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के लिए आपको जो भी आपका डे होगा वो आप पहले लिखेंगे, जैसे ट्वेल्व बारह तारीख, और उसके बाद यहाँ पे आपको स्लैश फॉरवर्ड स्लैश ऑप्शन देना है, सॉरी फॉरवर्ड स्लैश। उसके बाद फिर आपको मंथ लिखना है, जैसे जीरो फोर अप्रैल, ठीक है, फिर फॉरवर्ड स्लैश, और जो भी आपका ईयर होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे वन नाइन नाइन सेवन दे देता हूँ, ठीक है, ईयर। तो इस तरह से आपको डेट ऑफ बर्थ देनी है एप्लीकेशन आईडी देने के बाद पासवर्ड में, ठीक है। तो एप्लीकेशन आईडी मैं इंटर कर देता हूँ। Okay, password date of birth देने के बाद यहाँ पे मुझे ये कैप्चा कोड फिल करना है। ओके, जैसे इंटर कर देंगे आईडी और पासवर्ड यानी कि डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा कोड, तो यहाँ पे आपको मोबाइल पे ओटीपी एक जाएगा जिसको आपको इंटर करना होगा। तो यहाँ पे बस आपको ओटीपी इंटर कर देना है, ठीक है। ओटीपी जो होगा वो होगा आपको अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिक दोनों में रहेगा, स्मॉल और कैपिटल लेटर भी हो सकता है। तो आपको देख लेना है क्या है, वही आपको इंटर कर देना है। कंफर्म ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। अगर आपने मोबाइल नंबर गलत दे दिया है तो उसको चेंज करने का एक ऑप्शन है यहाँ पे चेंज मोबाइल नंबर, ठीक है। यहाँ पे चेंज मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपको नया मोबाइल इंटर करने का ऑप्शन देगा और उस पर ओटीपी जाएगा और वो फिर आप इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कंफर्म ओटीपी क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे ओ टी पी इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको बोला जाएगा पासवर्ड, न्यू पासवर्ड सेट करने के लिए। आपका पहला जो पासवर्ड था वो था आपका डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आप न्यू पासवर्ड सेट कर सकते हैं जिसमें आपको एक एट कैरेक्टर लॉन्ग होना चाहिए मिनिमम, ठीक है, जिसमें से आपको अल्फ़ाबेट देना है, ए से स्मॉल जेड तक कोई भी दे सकते हैं या कैपिटल जेड, या फिर एक उसमें एक जीरो से नाइन तक कोई लेटर होना चाहिए, ठीक है, न्यूमेरिक वर्ड, और उसके बाद एक एटलीस्ट स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। जैसे आपका नाम कुछ राहुल है तो यहाँ पे आप R capital A H U L at the rate और कोई नंबर दे सकते हैं, या नंबर एट द रेट ऐसे कुछ दे सकते हैं, या हैज इस तरह से दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड अपना क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे पासवर्ड इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आ जाएगा। स्ट्रॉन्ग मीन्स आपका जो पासवर्ड है वो बहुत अच्छा है, तो ऐसा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड ही आप बनाएंगे। सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है पासवर्ड इंटर करने के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका डैशबोर्ड खुल, एप्लीकेशन खुल के आ जाएगा, डैशबोर्ड यानी कि होम का। तो यहाँ पे मेरा नाम शो करेगा, आपका नाम शो करेगा और एप्लीकेशन आईडी आपका शो करेगा। यहाँ पे आपको फिल करने के लिए, फर्दर फिल करने के लिए एप्लीकेशन, यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी पहले का जो डिटेल्स आपने दिए थे फर्स्ट फॉर्म में वो आपको यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है रिलीजन कि कौन सा आपका रिलीजन है। यहाँ पे मैं मुस्लिम सेलेक्ट कर लेता हूँ। कम्युनिटी आपका कौन सा है, O B S C, general, S C S T, ठीक है। यहाँ पे मैं जनरल सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको फादर नेम देना है, मदर नेम देना है, फैमिली इनकम देना है, जो भी आपके फैमिली का इनकम है वो। और उसके बाद यहाँ पे आपका आधार मोबाइल नंबर दिया रहेगा। डे स्कॉलर है या हॉस्टलर है। डे स्कॉलर यानी आप घर से आते जाते हैं कॉलेज स्कूल, वो अगर आप हॉस्टल में रह के पढ़ाई करते हैं तो आप यहाँ पे हॉस्टलर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये इंटर करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अपना इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना है कि कौन सा आपका इंस्टीट्यूट में, किस इंस्टीट्यूट में, कौन सा स्कूल कॉलेज में पढ़ाई करते हैं। तो यहाँ पे चूज़ अप्लीके ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका जो भी स्कूल है, इंस्टीट्यूट है, कॉलेज है, आपके स्टेट में हो या किसी और स्टेट में, तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इंस्टीट्यूट स्टेट, जिस स्टेट में आपका इंस्टीट्यूट है उस स्टेट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ राजस्थान। और यहाँ पे इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट, किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ जयपुर। और यहाँ पे आपको सर्च कर देना है इस स्टेट और इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करने के बाद गेट इंस्टीट्यूट लिस्ट पे। तो यहाँ पे जितने इस डिस्ट्रिक्ट में इंस्टीट्यूट होंगे, कॉलेज होंगे, स्कूल होंगे, वो सारे यहाँ पे लिस्ट आपको आ जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे अच्छा है सर्च कर लेंगे अपने स्कूल और कॉलेज का नाम। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लिया हूँ अपने कॉलेज का नाम, ग्लोबल कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी, इस तरह सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे टिक करेंगे जैसे कॉलेज का, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे सिलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे आपको बोला जाएगा एडमिशन इनरोलमेंट रजिस्ट्रेशन नंबर, कोई भी हो आपके पास एडमिशन या इनरोलमेंट या रजिस्ट्रेशन नंबर, वो इंटर कर देंगे। यहाँ पे एडमिशन ईयर इंटर कर देंगे, रोल नंबर जो आपका कॉलेज का है, स्कूल का है, वो आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। सेक्शन कौन सा है वो, और यहाँ पे प्रेजेंट क्लास कोर्स, अभी कौन सा कोर्स आप कर रहे हो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको प्रेजेंट क्लास कोर्स का ईयर सेलेक्ट करना है, किस ईयर में है, फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में है तो सेकेंड ईयर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मोड ऑफ स्टडी रेगुलर है या पार्ट टाइम या correspondence. Present class start date आप इंटर कर सकते हैं ऑनलाइन, यानी कि अगर आपका क्लास चल रहा है तो ऑनलाइन कब से स्टार्ट हुआ है वो आप यहाँ पे डेट इंटर कर देंगे, ठीक है। ये इंटर करने के बाद आपको प्रीवियस क्लास बोर्ड, कौन से बोर्ड से आपने प्रीवियस आपका कौन सा क्लास था, कौन सा बोर्ड था, अगर आपने ट्वेल्थ किया है या टेंथ किया है तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा आपका प्रीवियस बोर्ड और क्लास था, ठीक। तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर लिया Central Board of Secondary Education. Previous course कौन सा था वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, टेंथ किए थे या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन कोर्स सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे ट्वेल्थ। और प्रीवियस प्लस पासिंग ईयर आपको देना है कि कब आपने प्रीवियस क्लास जो कोर्स है वो कब पास किया है। अगर आपने 2019 या 20 या 21 में पास किया तो ये आप यहाँ पे ईयर लिख देंगे। प्रीवियस क्लास परसेंटेज आप दे देंगे कितना परसेंट आया था आपको प्रीवियस क्लास में। यूनिवर्सिटी अगर रैंक होल्डर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। रोल नंबर आपको देना है टेंथ का, रोल नंबर टेंथ का कंफर्म करा देना है। बोर्ड नेम देना है कि किस बोर्ड से आपने टेंथ किया है। ईयर ऑफ पासिंग देना है कि कब आपने टेंथ पास आउट किया है और कब कितने आपके टेंथ में मार्क्स थे। उसके बाद यहाँ पे ट्वेल्थ का डिस आपको डिटेल्स देना है कि आपका ट्वेल्थ का रोल नंबर कितना है। तो यहाँ पे मैं रोल नंबर इंटर कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है किस बोर्ड से आपने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया है और उसके बाद यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ट्वेल्व में आपके कितने मार्क्स आए हैं वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम किसी कोई आपने दिया है एन एम एम एस का तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो ये नो कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप बोला जा रहा है अदर डिटेल्स में इज़ ऑर्फन, अगर आप अनाथ वगैरह हैं तो यहाँ पे यस कर सकते हैं अगर हैं तो, नहीं तो नो रहने देंगे। गार्जियंस का आपका नाम लिख देना, फादर या मदर का यहाँ पे गार्जियंस में जो आपके हैं वो आप नाम दे देंगे। और डिसेबल्ड हैं या नहीं वो आपको बताना है, अगर आप डिसेबल्ड तो यस करेंगे। और टाइप में आप बता सकते हैं कौन सा टाइप का आपका डिसेबल्ड है। और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आपके कितनी है वो यहाँ पे आप इंटर कर देंगे, ठीक है। मार्शल स्टेटस आपको देना है अगर आप शादीशुदा हैं, डिवोर्सी हैं या फिर विडो है, अनमेरिड है, तो यहाँ पे मैं अनमेरिड सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे आपको प्रेजेंट प्रोफेशन देना है, पेरेंट्स प्रोफेशन कि आपके फादर क्या करते हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अगर आपके फादर कुछ इन सब में से हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई नहीं मिल रहा है इसमें से सिलेक्टेड जो भी ऑप्शन दे रहा है तो यहाँ पे आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका I F S C code आ जाएगा, बैंक अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। एक दफ़ा आप सारा डिटेल्स देख लेंगे कि सही है या नहीं, ठीक है। ओके, जैसे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका स्टेट का नेम आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, होम डिस्ट्रिक्ट, कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे आपको ब्लॉक और तालुक सेलेक्ट करना है कि कौन सा आपका ब्लॉक है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको होम एंड स्ट्रीट या कोई अगर आपका विलेज है तो वो आप यहाँ पे विलेज नेम इंटर कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको पिन कोड इंटर कर देना है, आपका जो भी पिन कोड है। यहाँ पे जैसे ही वो सब इंटर कर देंगे तो आपका जो भी स्कीम है, जो भी आप एलिजिबल हैं जिस स्कीम के लिए, वो आप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आ, जैसे यहाँ पे शो कर रहा है post matric scholarship scheme. अगर आपको इन दोनों में से कोई दोनों में से कोई भी एक स्कीम शो कर रहा है तो आपको ज़रूरी है कि आप merit cum means scholarship scheme select करें। इसमें है कि आपको स्कॉलरशिप जो अमाउंट है वो ज़्यादा मिलेगा in comparison to post matric scholarship, ठीक है। तो मेरिट स्कीम आप सिलेक्ट करेंगे अगर आपको ये ऑप्शन मिल रहा है तो, ठीक है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट स्कीम करने के बाद यहाँ पे आपको डोमिस कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे, ठीक है। अगर आप कोई टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, तो आपको कंपलसरी है कि आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करें, जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। और सारे डॉक्यूमेंट्स के जो साइज़ होंगे वो होंगे आपको टू हंड्रेड के बी से आपको कम का अपलोड करना है डॉक्यूमेंट्स। किस तरह से आपको डॉक्यूमेंट्स का साइज़ कम करना है मैंने एक वीडियो में बताया है, लिंक दे दूँगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप देख के अपने डॉक्यूमेंट्स का साइज़ कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, तो उसके लिए यहाँ पे आपको अपलोड पे क्लिक करना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि आप किस स्टेट के हैं उसका एक आपको एड्रेस प्रूफ के तौर पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर देंगे, डोमिसाइल सर्टिफिकेट का नंबर वहाँ पे लिखा होता है तो वो आप यहाँ पे दे देंगे। डेट ऑफ इशू दे देंगे कि कब इशू किया गया था, और इशू प्लेस दे देंगे, तो यहाँ पे मैं प्लेस दे देता हूँ और यहाँ पे इशू बाय तो जी ओ वी गवर्नमेंट आप दे सकते हैं, और यहाँ पे नंबर दे देंगे, जो भी आपका नंबर होगा वो आप दे देंगे। और यहाँ पे चूज़ फाइल करेंगे, जो भी आपका फ़ाइल जो है वो चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स अपलोडेड सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा। जैसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाता है तो यहाँ पे ऊपर में आपको क्रॉस का ऑप्शन आएगा, शो करेगा सिंबल, यहाँ पे आपको क्रॉस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही अपलोड हो जाता है डॉक्यूमेंट्स आपका एक, तो यहाँ पे आप आई का ऑप्शन आ जाएगा, आई से देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड हुआ है या नहीं, ठीक है। तो इस तरह आपका डॉक्यूमेंट्स शो कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा। फिर आपको स्टूडेंट फोटोग्राफ अपना अपलोड कर देना है, जो भी वो भी 200 के बी से कम का होना चाहिए। Self declaration of minority certificate आपको मैं लिंक दे दूंगा इस सर्टिफिकेट का, ठीक है। Self attested certificate, previous academic marksheet जो है वो आपको अपलोड कर देना है। फी रिसिप्ट अपलोड करना है, सेम प्रोसेस है अपलोड करने का जैसे मैंने फर्स्ट का बताया। प्रूफ ऑफ बैंक अकाउंट, आपके बैंक अकाउंट स्टूडेंट के नेम से होना चाहिए, वही आपको पासबुक आपका अपना अपलोड करना है। इनकम सर्टिफिकेट देना है आपके फादर का, जो भी आपके फैमिली का, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। और बोनाफाइड स्टूडेंट जो आपको बोनाफाइड कॉलेज से मिल जाएगा, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे डाउनलोड करेंगे बोनाफाइड को। तो मैंने वीडियो बनाया है कि किस तरह से आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट फिलअप करना है और किस तरह से, तो वो आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोनाफाइड सर्टिफिकेट फिल करके यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है उस बोनाफाइड सर्टिफिकेट को, और कॉलेज से वहाँ पे स्टाम्प लगवा लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको फाइनल सबमिट कर देना है। जैसे ये सारा चीज़ हो जाता है तो यहाँ पे आपको फाइनल सबमिट करना है। अगर आपको लगता है कि कुछ आपका डिटेल्स बाकी है, प्रॉपर फिलअप नहीं हुआ है, तो यहाँ पे आप सेव एंड ड्राफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। और जब चाहे तब उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं जो भी आपने डिटेल्स दिया हुआ है। तो जैसे यहाँ पे अगर फाइनल सबमिट कर देते हैं तो आपको एप्लीकेशन एक शो कर देगा, ठीक है। जितना फॉर्म आपने फिलअप किया है तो एक लास्ट में आपको फॉर्म मिलेगा, तो उस फॉर्म को आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे, ठीक है, या पीडीएफ में सेव कर लेंगे और जब चाहे वो प्रिंट आउट निकाल करके अपने पास रखे रहेंगे और कॉलेज में अगर आप मांगता है तो वो जमा कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स, सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ उसको आपको जमा कर देना है।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.